तो आज की वीडियो के साथ मैं अंतक बने रहेगा क्योंकि ये वीडियो स्पेशली मैं न्यू इन्वेस्टर को देखते हुए बना रहा हूँ अगर आप भी म्यूचल फंड में आना चाहते हैं और आपको लगता है कि मैं म्यूचल फंड से मनी बना सकता हूँ तो आप बिल् वेस्ट प्लान स्मॉल कैप के टेगरी के जो दोस्तो मेरी नजर में आज भी वो नंबर वन पर है और आने वाले टाइम में क्योंकि स्मॉल कैप जो है वो एक लंबे गोल के लिए लिया जाता है इसलिए जो स्मॉल कैप मैं आपको बताऊंगा वो आप अपने पोर्टफोल स्ट्राइब बटन दबा करके घंटी चरू दबाएगा तभी मेरे द्वारा बनाएंगे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा आती रहेगी तो ज्यादा आपका टाइम ने लेंगे आईए फटाफट चुरू करते नमस्तार दोस्तों मैं हूं परूजीत और आप दे हैं तो इतना आप मान लिजिए कि आप बहुत सही टाइम पे बहुत सही डिसीजन लेने जा रहे हैं क्योंकि मार्केट जो है वो स्मालर मेट केटेगरी के अंदर 30 से 35% की जो गिरावाट है वो दिखा रही है और मैं इतना आपको गाठ बांद करके बोल देता हूं कि अभी यहां से और जो है थोड़ा सा और नीची जाने की उम्मीद है और उसके बाद जो है मार्केट जो है वो स्टेबल होगी और वहां से जो दोबारा चढ़ाई करेगी तो आप जिस टाइम पे सोच रहे हैं ये जो टाइम है ये कापी बहतरीन ऑपरुरुनिटी हो सकती है आप के लिए अगर आप इस टाइम पे mutual fund शुरू करना चाते हैं तो सबसे अच्छी recommendation मेरे according रहेगी जितना मेरे पास experience है mutual fund का उसके हिसाब से आपको इस टाइम पे SIP शुरू करनी चाहिए अगर आप एक मोटी रकम लगाने की सोच रहे हैं तो थोड़ा सा साउधान हो जाए य एमर्जिंग बिजनस या SBA का small cap 82% देता है और मैं लगाँगा इस टाइम पर 10 लाख रुपए और मुझे जो है पर एक लाख रुपए पे 82% का return मिल जाएगा तो थोड़ा सा रुक जाए इस तरह से investment नहीं होती है किसी भी plan के return को देख करके mutual fund में आप बिलकुर aggressive हो करके जाएंगे और वहां से mutual fund थोड़ी और नीचे खसक जाएगी तो आपको बहुत बड़ा नुकसान भी हो सकता है इसलिए mutual fund के अंदर उतरने से पहले एक new investor को अपना goal बनाना चाहिए अगर आपका goal पय है कि आपने अज से 10 साल के बाद में एक 50 लाख का मकान खरीदना है तो वो 50 लाख रुपए आपका goal है अभी आपको देखना ये है कि आप अपनी income के हिसाब से जो investment कर रहे हैं जिस भी fund में आप fixed deposit में कर रहे हैं या LIC को investment समझ के कर रहे हैं क्या वहां से 10 साल के बाद 50 लाख रुपए निकल पाएंगे अगर नहीं निकल पाएंगे तो आपको अपने plan को change करनी की जरूरत है इसका मतलब ये है आप mutual fund में अपने goal को देखते हुए plan का चुनाओ करें बहुत सारी वीडियो में मैं इसका जिकर करता रहता हूं और दोस्तों आपने क्या करना है कि आपने इस time पे SIP करनी है smaller mid cap में बहुत बड़ी गिरावट देखी जा र अगर आप एक मोटी रकम लेकर आना चाहते है तो मेरी recommendation आपके लिए ये रहेगी कि एक दो महीने और रुख जाए थोड़ा सा और देख लीजे market अभी stable होगी और stable होने के बाद लहरा करके सीधा उपर की तरफ चलांग मारेगी क्योंकि market जो है वो बिलकुन एक कह लीजे क गोली की तरह नीचे गिरी है और मेरे हिसाब से जब चड़ाई करेगी तो कम से कम 45 डिरी का angle तो बनेगा ही तो अच्छा growth आपको देखने के लिए मिल सकता है आने वाले कुछ महीनों के अंदर तो अगर आप एक मोटी रकम लगाना चाहते है तो मैं बोलू मैं थोड़ा सा रुख जाईए SIP करने के लिए आपके लिए बहुत अच्छा option है start करिए एक balance fund और एक smaller mid cap type के fund से दो fund लीजिए ज्यादा मत लीजिए कोशिश करिए कि ये एक beginner की starting इस तरह से ही हो एक small cap ले लिए अगर आपके पास पैसा जादा है लाइक 15-20 जार उपर लगाना चाहते हैं तो एक small cap ले लीजिए एक balance fund ले लीजिए और आपका tax करता है तो आप एक ELSS fund ले लीजिए और अगर आप लेना चाहते हैं तो ज़्याद ज़्याद आप कुश मत करिए एक multi cap ले करके कि अभी कुछ महीने रोक जाएए अभी आप उस मोटी रिकम को क्या करिए किसी liquid fund में place कर दीजिए liquid fund में place करने के बाद जब आपको लगे कि हां market stable हो रही है बीच बीच में मैं भी आपको up to date करता रहता हूं उस time पर आप STP कर दीजिए जैसे कि आपने एक लाग रु रुपए की STP कर दीजिए उतना पैसा ओट करके आपकी liquid fund से आपके जो equity में जो भी है small cap आपने चुना है उसमें enter हो जाएगा और उस गिरावट का सही benefit आपको उस time पर मिलेगा SIP करने वालों को बिलकुन दरने की जुरुत नहीं है वो तो इस time SIP registered कर सकते हैं market में है तो इतनी अच्छी opportunity को मत जाने जीजे अभी SIP शुरू करिए और SIP किन में शुरू करना चाहिए आपको जो मेरे recording best fund है वो उसकी list में अभी आपको अपने laptop पे लेकर चलके पहला plan जो मैंने open किया हुआ है वो आप देख सकते है L&T Emerging Business Direct Growth Fund है और जो दूसरा plan मैंने आप के लिए open किया हुआ है वो है दोस्तो SBI का Small Cap Direct Growth Fund ये दोस्तों fund जो है काफी बहतरीन कमाल का return दे करके fresh investor के लिए बंद हो गया था और ये दोबारा reopen हुआ है थर्ड फ्रान दोस्तों जो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वो है दोस्तों Reliance का Small Cap Fund ये दोस्तों काफी बहतरीन return दे रहा है पिछले कुछ साल से अगर top 5 fund का जबी विए जिकर आता है तो इस Reliance Small Cap का नाम जरूर सामने निकल के आता है और तीसरा fund दोस्तों जो मैं लेकर आया हूँ वो उनके लिए है जो दोस्तों सोचते हैं कि Small Cap तो हो लेकिन ज्यादा वो जटके वटके ना दे काफी stable return दे ज्यादा भैंक रिटन भी ना दे और ज्यादा जो है वो गिरावट भी ना है तो वो जा सकते हैं SDFC Small Cap के साथ में SDFC Small Cap जो है वो काफी stable return देने के तो Franklin India Smaller Fund ये fund भी दोस्तों काफी बहतरीन fund है ये 5 ऐसे fund है जिनके साथ में आप investment कर सकते हैं इनका जो दोस्तों return रहा है वो काफी बहतरीन रहा है अगर आप LNT वाले की NAV की बात करेंगे net asset value की तो आप यहाँ पर देख सकते है 24.845 यहाँ पर आपको नज़रा आ जाएग तो यहाँ पर 40.78 आपको यहाँ पर लिखावा मिल जाएगा SDFC का भी आप देख सकते है 43.540 है और Franklin India Smaller का देखेंगे तो 54.061 दिखाएगा और दोस्तों ये 5 फंड काफी बहतरीन रिटन दे रहे हैं पिछले कुछ सालों से अभी बात कर लेते हैं इन 5 फंड के पिछले और दोस्तों अभी मैं बात कर लेता हूँ इनके रिटन के बारे में तो आप देख सकते हैं मेरे डिस्प्ले पे कि जो L&T Emerging Business है वो अभी 1 येर से बुरा हाल चल रहा है वैसे बुरा हाल तो सभी mutual fund का चल रहा है लेकिन इस fund का भी काफी बुरा हाल है आप देख सकते हैं औ और जो सो जो 3 years का रिटन है उस तो वो आप देख सकते हैं यहाँ पर 18.10% है और 5 years fund को complete नहीं हुए है इसी रहे कई लोग इस fund से कतराते भी है लेकिन आपको सोचने वाली बात है हर fund एक दिन नया ही होता है और देरे देरे चो अब आपका trust और विस्वास मिलता है तो वो fund पूरा ना होता चला जाता है उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर SDFC small cap जो है जैसा मैंने आपको बताया कि अगर आप एक stable return चाहते हैं आपको लगता है कि मुझे ऐसे fund के साथ में रहना है जो बहुत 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 और जो SBA का small cap है उसका जो return आपको नजर आ रहा है आप देख सकते हैं minus में दिखा रहा है यहाँ पर minus 3.90 दिखा रहा है और जो 3 year का return दिखा रहा है दोस्तों आप देख सकते हैं 15.36% दिखा रहा है लेकिन जो 5 year का return है वो 30% दिखा रहा है तो यह कुछ लंबे समय से अच काफी अच्छा है आप देख सकते हैं तो लंबे समय में एक अच्छा return दिया है इस fund ने इसलिए बहुत सारे लोगों का trust है इस fund के अंदर जो मैं आपको recommend करूँगा इस गिरतिवी market में SIP स्टार्ट करने के लिए अगर आप लंबसम करना चाहते हैं एक मोटी रकम के साथ में तो थोड़ा सा रुख जाईए यहां से market थोड़ी सी नीचे गिर सकती है में भी chances है कि गिर सकती है इसलिए मोटी रकम लेके उतरना सही नहीं होगा लेकिन SIP के लिए बहुत अच्छा time है क्योंकि SIP जह हर मन्त में एक buy करती है automatic हो जाता है automatic आपके account से कटता रहता है और यह time बहुत अच्छा है क्योंकि आपको जो है कम पैसे में होंगी क्योंकि NAV का जो rate है वो गिर चुका है तो आपको जाहर सी बात है जहांपर 100 रुपे में आपको 5 एपल मिलते थे अभी जो है आपको 7 एपल मिला करेंगे तो यह time अच्छा है SIB स्टार्ट करने का लेकिन अगर आपके पास एक मोटी रेकाम है तो रुप जाइए मार्केट गिर सकती है आप खुद देखिए कि जो तेल के दाम है वो बुरी तरिके से चड़ रहे हैं और तेल का जो rate है वो हमारी control में नहीं होता क्योंकि तेल हम इ देख लिया होगा कि अगर एक डॉलर को आप रूपे में देखेंगे तो इस ताइम पर 75 के आसपास जा चुका है एक यूस डॉलर जो है वो 75 इंडिन रूपीज के बरावर हो चुका है तो कहने का मतलब यह है एक तो तेल का दाम बढ़ता जा रहा है उपर से जो है डॉलर जो है हम पे हावी हो रहा है तो कई सारे रीजन उपर से बैंकों के बहुत सारे लफडे आ गये तो इन सब चीजों को मिला चुला करके आपके उपर एक बहुत बड़ा इंपक्ट पड़ा है मूच्वल फंड के उपर और मूच्वल फंड जो है वो पिछले कुछ सालों से बहुत अच्छा प्रफॉर्म कर दी जा रहे थी तो बहुत जबरदस्त रिटर्न मिल रहा था उमीद से जाता तो ये तो होना है था कि मार्केट गिरती एक गम से दडाम से गिर गई तो ये दोस्तों रिकवर भी होगा वापस मार्केट अपनी लेबल में आएगी कहने का मत का मत्रों कर दो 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 झाल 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 झाल